Hello friends Divine Lights Association team के logical reasoning सेगमेंट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अब हम आए हैं आपके लिए logical reasoning का कोडिंग डिकोडिंग सेगमेंट लेकर के। लेकिन ये होगा कोडिंग डिकोडिंग सेगमेंट का एक लेटेस्ट पैटर्न जी हाँ दोस्तों, लेकिन इससे पहले कि हम ये सेगमेंट शुरू करें आपके लिए, हम आप सभी लोगों को हाथ जोड़कर आपके इंतज़ार के लिए और आपके सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। साथ में जो आपका जज्बा है ऊंचाइयों पर पहुँचने का, उसे सलाम करते हुए आइए चलिए अब हम शुरू करते हैं अपना ये सेगमेंट। दरअसल इस पैटर्न में पहले हम बता दें कि होता क्या है, ठीक है। ये जो कोडिंग डिकोडिंग का ये सेगमेंट है तीन भाग में है, ठीक है। इसमें किसी भी वर्ड की कोडिंग तीन भागों में बटी हुई है। सबसे पहले हम समझते हैं वर्ड की कोडिंग का पहला भाग क्या है। पहला भाग है कि आप किसी भी वर्ड का लास्ट लेटर जो है उसका अपोजिट निकाल लीजिए। जैसे कि किसी वर्ड का लास्ट लेटर ई है तो आप क्या लिखेंगे? वी. समझ में आ गया? अब नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट कोडिंग कैसे निकलेगी उसी वर्ड की। आपको देखना यह है कि वो जो शब्द लिखा हुआ है कितने अक्षर का है। जैसे मान लीजिए आपने लिया यस, वाई ई एस, तो फ़र्स्ट पार्ट में आपने क्या लिखा था? एस का अपोजिट लेटर जो कि है एच, ठीक है। अब दूसरे पार्ट में आपको आपको पता है कि यस जो वर्ड है वो तीन अक्षर का है, ठीक है। तीन गुणा दो अगर आप कर देंगे तो कितना हो जाएगा? छह हो जाएगा। Three multiplied by two is equal to six हो जाएगा। तो ये हुआ आपकी वर्ड की कोडिंग का सेकेंड पार्ट। अब थर्ड पार्ट में आपको करना ही कुछ नहीं है, सीधा सीधा उठा करके लिख देना है किसी भी वर्ड का सेकेंड लेटर, ठीक है। पहले आपको लास्ट लेटर का अपोजिट निकालना है, फिर उसके बाद आपको देखना है कि वो शब्द कितने अक्षर का है, तो उस अक्षर का दो से गुणा करके उसको लिख देना उस नंबर को, और उसके बाद जो तीसरा पार्ट होगा उसमें आपको क्या करना होगा, उसमें आपको सिर्फ़ वर्ड का सेकेंड लेटर लिख देना है, ठीक है। चलो मान लो एक वर्ड है small, S M A L L. अब आप बताइए इसका कोड क्या होगा।
Very good O ten M yes बिल्कुल सही। क्यों? ओ एल का विलोम है एल है लास्ट लेटर ठीक S M A L L ये हो गए पाँच लेटर, पाँच को दो से गुणा किए तो दस तो ओ टेन और जो वर्ड का सेकेंड लेटर है वो है एम तो इस तरीके से स्मॉल का कोड हो जाता है ओ टेन एम चलिए, एक वर्ड है मान लीजिए wood W O O D wood अब बताइए। चलिए डब्ल्यू एट और ओ यस क्यों? डी का जो अपोजिट लेटर हो जाएगा वो हो जाएगा डब्ल्यू और इसके बाद आप क्या करेंगे, चूँकि चार अक्षर का शब्द है तो चार गुना दो बराबर एट आठ, और उसके बाद आप लिख देंगे वर्ड का सेकेंड लेटर यानी ओ तो क्या हो जाएगा? डब्ल्यू एट ओ चलिए, अब एक वर्ड है मान लो mug M U G mug. अब इसका कोड निकालिए आप, चलिए। Yes T six U yes बिल्कुल सही। ठीक, अब मान लो आपको निकालना है club C L U B code निकालिए। Club C L U B yes Y eight L ठीक है, अब निकालिए आप कोड डॉग का डी ओ जी डॉग। चलिए yes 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 T six O yes very good. अब मान लो आपको निकालना है डू का कोड, डू का डी ओ डू निकालिए। यस दो अक्षर हैं, बिल्कुल एल फोर ओ यस बिल्कुल सही। आप निकालिए work W O R K work का कोड निकालिए। यस पी एट ओ बिल्कुल सही। Sage S A G E code निकालिए, very good V eight A बिल्कुल सही। अब आप कोड निकालिए mess M E S S yes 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 H eight E बिल्कुल सही।
मान लो आपको बॉक्स का कोड निकालना है, बी ओ एक्स निकालिए, box, yes, C six O, very good, C six O, क्योंकि एक्स का अपोजिट तो सी होगा ना, ठीक है। चलिए अब आप निकालिए duck, D you C K, duck, इसका code, very good, P eight U, बिल्कुल सही। समझ गए आप लोग? Very, V E R Y, code निकालिए, very good, B eight E, yes. आपको निकालना है face, F A C E, code निकालिए, very good, V eight A, बिल्कुल सही। अब आप निकालिए fan, F A N, fan, yes, M six A, बिल्कुल सही, एम सिक्स ए। निकालिए आप mat, M A T, mat, yes yes yes, very good, G six A, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अब ये तो पता चल गया कि कोड निकालना कैसे है किसी भी वर्ड का। अब चलिए इसका ही हम पजल कर लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से बिल्कुल क्लियर हो जाए। Study the following information carefully and answer the following questions, ठीक है। अब the following words are coded in this manner. Hit two golf ball is coded as O eight A, U eight O, G six I, L six W. U wax inner space is coded as F six O, I ten N, C six A, V ten P. Part center control is coded as a part central control fix, ठीक है, part center control fix is coded as G eight A, V twelve E, O fourteen O, W ten I.
अब आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। आपको पता चल गया कि इनमें वर्ड्स का कोड क्या है और आपको कोडिंग का पैटर्न पता है। अब चलिए सॉल्व करिए। What is the code for reverse? Spelling सुन लीजिए, R E V E R S E. बताइए। Yes yes yes, your answer is correct, V fourteen E, V fourteen E. क्योंकि हमने ये देखा कि रिवर्स के लास्ट में ई आ रहा है तो ई का अपोजिट आ जाएगा वी, बिल्कुल सही। और ये हमने देखा कि ये सात अक्षरों का शब्द है तो इसलिए सात गुणे दो किया तो चौदह हो गया, तो वी फोर्टीन इस तरह से हो गया। और हमने ये भी देखा कि वर्ड का सेकंड लेटर ई है तो इस तरह से रिवर्स का जो कोड हो गया वो हो गया V fourteen E. Now next, what is the code for immediately in the given code language? I M M E D I A T E L Y. Very good, very good, बिल्कुल सही आपने बताया बी ट्वेंटी टू एम, क्योंकि आपने ये देखा कि लास्ट में वाई आया है और वाई का अपोजिट होगा बी, बिल्कुल सही। और आपने ये देखा कि इमीडिएटली ग्यारह अक्षर का शब्द है, इसलिए आपने यहाँ ट्वेंटी टू लिखा, ग्यारह गुणे दो बाईस होता है। और आपने ये भी देखा कि जो एम है वो वर्ड का सेकंड लेटर है, इसलिए यहाँ पे आपने एम लिख दिया। V V eighteen L is the code for which word? Option A wanted, W A N T E D. Option B Sartre, S A R T R E. Option C back space, B A C K S P A C E. Option D Reynolds, R E Y N O L D S, Reynolds. तो जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? बैक स्पेस, क्योंकि यहाँ पे हमने पूछा था कि वी एटीन और ए, एल गलत हो गया था, ए वी एटीन ए। तो ये किसका कोड हो जाएगा? ये हो जाएगा बैक स्पेस का कोड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the code for every fact? E V E R Y, ये हो गया पाँच लेटर का। F A C T fact, ये हो गया चार लेटर का। अलग अलग निकालना है दोनों वर्ड के कोड आपको। वेरी गुड। तो बी टेन वी ये हो गया एवरी का कोड और फैक्ट का कोड हो गया जी एट ए। ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है G fourteen L V twelve X is the code for which words? G fourteen L और V twelve X is the code for which words? Option A Elantra bank, option B electric brake, option C Electra example, option D element expose. तो ये किस वर्ड, कौन से वर्ड्स के कोड होंगे ये? वेरी गुड, आपने बिल्कुल सही बताया, element expose. E L E M E N T E हो जाएगा एलिमेंट, ठीक है, E L E M E N T. तो इसका कोड आपका क्या हो जाएगा? जी फोर्टीन एल, ठीक है, E X P O S E, इसका कोड हो जाएगा वी ट्वेल्व एक्स, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये कोडिंग डिकोडिंग का सेगमेंट यहीं पर खत्म हुआ। लेकिन फ्रेंड्स, ओ हो हो, आपका एक जो प्रेजेंस ऑफ माइंड का सवाल हमने पूछा था उसका आंसर हम बता देते हैं आपको। हमने ये पूछा था कि भाई अगर आप रात के तीन बजे हुए हैं, आप सो रहे हैं, तो आपके घर पे कोई दरवाजा खटखटाता है और आप जाते हो, पूछते हो कौन है, तो पता चलता है कि परिवार के दो सदस्य हैं और बहुत भूखे हैं। वो आपसे ये कह रहे हैं कि भाई कुछ खिलाओ हिलाओ यार। आपके पास होता है फ्रिज में ब्रेड, बन और बिस्किट। आप बताइए सबसे पहले खोलेंगे क्या? तो तीन बज रहा था, रात हो रही थी, तो रात में सब लोग क्या करते हैं? मोस्टली सोते हैं। आप सो रहे थे, तो सबसे पहले आप अपनी आँख ही तो खोलिएगा। जब आप अपनी आँख जब तक नहीं खोलेंगे तब तक आप दरवाजा कैसे खोल देंगे, ठीक है, और आप किसी को कुछ खिलाएँगे कैसे, है ना? तो सबसे पहले आप अपनी आँख खोलेंगे, आँख ही है आपका सही जवाब। तो आप लोगों ने की है बहुत मेहनत, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलती हुई हम देख रहे हैं। और इसी बात के साथ हम आप सभी को पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से कहना चाहेंगे, दिल से प्यार भरा नमस्कार।
Fifteen, tw- cancel. Fi.